आप सभी तृतीय वर्ष के विद्यार्थियों का इस YouTube चैनल में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। हम लोग बीए थर्ड ईयर के पाश्चात्य विचारक वाले पेपर के अंतर्गत अरस्तु के क्रांति संबंधी सिद्धांत का अध्ययन कर रहे थे और क्रांति के के इस अध्ययन में हमने पिछले वीडियो व्याख्यान में क्रांति के कारणों और प्रकारों पर विस्तार से चर्चा की थी, उसके बारे में हमने जानकारी हासिल की थी। इस वीडियो व्याख्यान में हम क्रांतियों के प्रतिकार के उपाय के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि अरस्तु के द्वारा अपनी पुस्तक पॉलिटिक्स में बताए गए हैं। तो आइए चलिए देखते हैं कि ऐसे कौन-कौन से उपाय हैं जिससे कि शासन व्यवस्थाओं में अव्यवस्था के रूप में जिनको कि अव्यवस्थाओं को जिनको कि अरस्तु क्रांति के रूप में परिभाषित करता है, उनको रोका जा सकता है। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट टॉपिक है और अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है कि क्रांति के प्रतिकार के उपाय बताइए। ये आपको छोटे क्वेश्चंस में भी पूछा जा सकता है और लॉन्ग में भी पूछा जा सकता है और ये लॉन्ग में कारणों के साथ में या प्रकारों के साथ में भी पूछा जा सकता है। तो इस दृष्टि से ये काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। तो आइए चलिए पॉइंट वाइज हम चर्चा करते हैं कि क्रांतियों के प्रतिकार के क्या-क्या उपाय अरस्तु के द्वारा सुझाए गए हैं। तो देखिए, क्रांति के प्रतिकार के लिए अरस्तु ने मुख्य रूप से दो प्रकार के उपायों के उल्लेख किए हैं। एक सामान्य उपाय हैं और दूसरे विशेष उपाय हैं। सामान्य उपाय लगभग सभी प्रकार की शासन व्यवस्थाओं के लिए उपयोगी हैं। दूसरा विशेष जो उपाय हैं वो हर शासन व्यवस्था के अनुरूप विशेष प्रकार के हैं। तो हम दोनों की चर्चा विस्तार से करेंगे। तो आइए चलिए पहले देखते हैं हम सामान्य उपाय। तो सामान्य उपाय में जो हमारा पहला बिंदु है वो है शासक और शासित में सद्भावनापूर्ण संबंध। तो इस पर चर्चा करते हैं। क्रांति के प्रतिकार का सबसे प्रमुख उपाय यही हो सकता है कि शासक और शासित में सद्भावनापूर्ण संबंधों को बनाए रखा जाए। क्रांति का सबसे प्रमुख कारण अन्याय ही होता है और क्रांति के प्रतिकार का सबसे महत्वपूर्ण उपाय सामान्य नागरिकों में यह भावना उत्पन्न करना है कि शासक वर्ग के द्वारा उनके प्रति न्यायपूर्ण व्यवहार किया जा रहा है और इस दृष्टि से संविधान और शासन सभी व्यक्तियों के संतोष पर आधारित होना चाहिए। सभी व्यक्तियों को उच्च पदों के लिए समान अवसर प्राप्त होने चाहिए। संक्षेप में एक ऐसे वातावरण की सृष्टि की जानी चाहिए जिसमें कि प्रत्येक व्यक्ति को यह अनुभव करे कि उसे उसके अधिकार का उचित अंश प्राप्त कर हो रहा है। तो इस तरीके से शासक और शासित में जब सद्भावनापूर्ण संबंध बने रहते हैं तो क्रांति की संभावनाएँ न्यूनतम हो जाती हैं।
आइए चलिए दूसरा बिंदु देखते हैं, नागरिकों को संविधान की भावना के अनुरूप शिक्षित करना। तो क्रांति के प्रतिकार के लिए नागरिकों को संविधान की आत्मा के अनुरूप शिक्षित किया जाना आवश्यक होता है। शिक्षा के आधार पर इस बात का प्रयत्न किया जाना चाहिए कि लोगों की सामाजिक भावनाएँ, मूल्य, आदतें, व्यवहार और सोचने समझने की जो शक्ति है वो शासन व्यवस्था के अनुरूप हो जाए। अब ये कार्य जो है शिक्षा व्यवस्था के आधार पर ही किया जा सकता है और शिक्षा के आधार पर ही नागरिकों में शिक्षा, देशभक्ति, निस्वार्थता की भावना का संचार किया जा सकता है। अरस्तु ने इन उपायों पर बहुत अधिक बल दिया है। उदाहरण के लिए अगर हम चर्चा करें तो राजतंत्रीय व्यवस्था में नागरिकों को वीर पूजा की शिक्षा दी जानी चाहिए। प्रजातंत्र में नागरिकों को सिखाया जाना चाहिए कि चुनाव कभी दूर नहीं होते, दीर्घकालीन अच्छाई तात्कालिक लाभ से श्रेष्ठ है। तो इस तरीके से शिक्षा के माध्यम से कुछ मूल्यों को जनमानस के हृदय में प्रतिस्थापित करने के दृष्टिकोण से ये आवश्यक है कि नागरिकों को संविधान की भावना के अनुरूप ढालना बहुत ज़रूरी है, ताकि वो क्षण प्रतिक्षण इस तरह से राज्य के साथ या शासन के साथ एक लगाव महसूस कर सकें और कहीं ना कहीं उनके मनोभावना जो है हमेशा राज्य और शासन के साथ जुड़ी रहे, उसके विरुद्ध क्रांति करने का विचार उनमें उत्पन्न ही ना हो। तो इस तरह से हम देखते हैं कि नागरिकों को संविधान की भावना के अनुरूप शिक्षित करना निश्चित रूप से क्रांति की संभावनाओं को न्यूनतम करने वाला उपाय है, जिसका <clears throat> उल्लेख अरस्तु ने अपनी पुस्तक में किया है। अगला बिंदु देखते हैं, कानून का पालन। जी हाँ, राज्य के स्थायित्व के लिए आवश्यक है कि कानून का पालन व्यक्तियों के स्वभाव का एक अंग बन जाना चाहिए। अब नागरिकों के हृदय में कानून के प्रति निष्ठा उत्पन्न की जानी चाहिए। कानून के संदर्भ में जनमानस में ये भावना होनी चाहिए कि कानून उनकी अच्छाई के लिए है, उनकी भलाई के लिए है और स्वेच्छा से उनको उस कानून का पालन करना चाहिए। जब ये भावना जनमानस में उत्पन्न हो जाती है तो निश्चित रूप से क्रांति की जो संभावनाएँ हैं वो काफ़ी न्यून हो जाती हैं या लगभग ये कहा जाना चाहिए कि काफ़ी हद तक समाप्त हो जाती है। अगर कानून के छोटे छोटे, क्योंकि किसी भी कानून से जनमानस या प्रजा के प्रत्येक वर्ग या प्रत्येक सदस्य को संतुष्ट कर पाना संभव नहीं होता, निश्चित है कि कुछ ना कुछ समूह इसमें असंतुष्ट रहते हैं। तो ऐसी स्थिति में कानून के जो छोटे मोटे उल्लंघन होते हैं उन पर सरकार को सजग होकर कठोर रुख अपनाना चाहिए ताकि किसी भी रूप में कानून की अवहेलना की स्थिति ना हो पाए। तो इस तरह से हम देखते हैं कि अगर कानून का पालन अगर जनमानस स्वेच्छा से करता है और किन्हीं व्यक्तियों के द्वारा कानून के उल्लंघन पे उन्हें काफ़ी कड़े रूप में दंडात्मक पनिशमेंट से पनिशमेंट दिया जाता है तो निश्चित रूप से ये एक जनमानस में मैसेज जाता है। और क्योंकि जन सामान्य का अधिकांश हिस्सा स्वाभाविक रूप से कानूनों का पालन कर रहा है तो ऐसी स्थिति में सरकार या जो शासन होता है उसकी औचित्यपूर्णता अपने आप में स्थापित हो जाती है और उसको वो शक्ति प्राप्त होती है कि कानून के उल्लंघन करने वाले व्यक्तियों पर वो कठोर दंडात्मक कार्रवाई करे। तो इस रूप में हम देखते हैं कि कानून का पालन करना निश्चित रूप से कहीं ना कहीं क्रांति के प्रतिकार का एक एक उपाय के रूप में हमारे सामने आता है। चौथे बिंदु की चर्चा करते हैं, राजनीतिक सत्ता पर एक अधिकार नहीं। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण बिंदु है। राजकीय सत्ता पर एक अधिकार सामान्य जनता में असंतोष जन्म देता है। अतः राजनीतिक सत्ता पर एक व्यक्ति या एक वर्ग का एक अधिकार नहीं होना चाहिए। राज्य में सभी व्यक्तियों तथा वर्गों को उनका उचित अंश प्रदान किया जाना चाहिए और इस तरह से समाज का प्रत्येक हिस्सा अपने आप को शासन में सम्मिलित समझता है, चाहे वो डायरेक्ट हो चाहे इनडायरेक्ट हो। तो ऐसी स्थिति और ऐसी सोच निश्चित रूप से क्रांति को जन्म लेने से रोकती है। तो ये एक प्रतिकारात्मक उपाय हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। अगले बिंदु के ऊपर चर्चा करते हैं, भ्रष्टाचार रहित शासन। जी हाँ, भ्रष्टाचार शासन, भ्रष्टाचार रहित शासन अनिवार्य रूप से जो है क्रांति का एक प्रतिकारात्मक उपाय है। हम सब जानते हैं कि भ्रष्ट शासन जब अनिवार्य रूप से क्रांति को जन्म देता है, अतः शासन भ्रष्टाचार रहित होना चाहिए और पदाधिकारियों का व्यवहार तथा आचरण संदेह रहित होना चाहिए। सर्वसाधारण को जो बात राज्य व्यवस्था का सबसे अधिक विरोधी बनाती है वो है सार्वजनिक धन का गबन और अपव्यय। अतः राज्य की शासन की सत्ता का गठन इस प्रकार का होना चाहिए कि शासक वर्ग अपने राजकीय पदों के आधार पर अनुचित आर्थिक लाभ प्राप्त न कर पाए। इसके अतिरिक्त जनता को शासन की स्वच्छता का विश्वास दिलाने के लिए राजकीय आय व्यय का लेखा भी ईमानदारी से तय किया जाना चाहिए। तो इस तरह से हम देखते हैं कि भ्रष्टाचार रहित शासन भी एक क्रांति को रोकने के उपाय के रूप में यहाँ पर हमें दिखाई देता है। अगला जो बिंदु है, विभिन्न वर्गों में संतुलन, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि किन्हीं वर्गों के बीच में अगर असंतुलन होगा, असंतोष पनपेगा, तो जाहिर सी बात है कि उनके बीच में युद्ध होने की संभावना है, उनके बीच में संघर्ष होने की संभावना जन्म लेती है और कहीं ना कहीं ये आगे चलकर संघर्ष का कारण बन सकती है। तो यहाँ पर अरस्तु कहता है कि शासन का कार्य दो विरोधी गुणों वाले लोगों को दिया जाना चाहिए, सद्गुणी लोगों के साथ धनवानों को तथा धनवानों के साथ निर्धनों को नियुक्त किया जाना चाहिए, जिससे कि राज्य में संतुलन स्थापित रह सके। संतुलन स्थापित करने का एक उपाय यह है कि प्रजातंत्र में धनिकों का धन, अल्पतंत्र में निर्धनों के अधिकार तथा सम्मान सुरक्षित रहने चाहिए और इसके साथ जहाँ तक संभव हो मध्यम वर्ग की शक्ति को बढ़ाया जाना चाहिए। तो इस तरह से अरस्तु जो है एक स्पष्ट खाई को पाटने की संदेश देता है क्रांति को रोकने के लिए। उनका ये कहना है कि समाज को है धनिक वर्ग, निर्धन वर्ग और उनके बीच में एक मध्यम वर्ग जो कि उनके बीच में एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, उसका होना बहुत आवश्यक है ताकि एक वर्ग दूसरे वर्ग के बिल्कुल खिलाफ होकर असंतुलनकारी स्थिति में क्रांति को जन्म ना दे सके। तो इसलिए सभी वर्गों में संतुलन होना आवश्यक है और विरोधी गुण वालों को जो है शासन सत्ता में भागीदारी भी दी जानी चाहिए ताकि इस तरह के असंतुलन असंतुलन की वजह से उत्पन्न होने वाले किसी भी क्रांति की संभावनाओं से शासन अथवा राज्य को बचाया जा सके। आइए अगला बिंदु, सातवां बिंदु देखते हैं। वो है विदेशियों को उच्च पदों पर नियुक्ति नहीं। तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि विदेशियों को राज्य के उच्च पदों पर नियुक्त नहीं किया जाना चाहिए, अन्यथा वह प्रभावशाली होकर राज्य की स्वतंत्रता के लिए संकट बन सकते हैं। संविधान के प्रति निष्ठा रखने वाले योग्य तथा ईमानदार व्यक्तियों को ही सरकारी पद मिलना चाहिए। अगला बिंदु है एक छोटे और महत्वहीन समझे जाने वाले परिवर्तनों पर दृष्टि। तो अरस्तु यहाँ भी एक संदेश देता है कि छोटे और महत्वहीन समझे जाने विषयों के वाले परिवर्तनों पर भी दृष्टि रखी जानी चाहिए, क्योंकि अनेक बार ये परिवर्तन एक चिंगारी जो होती है वो कई बार बड़े व्यापक दावानल के रूप में हमारे सामने आती है और वो आगे चल के फिर क्रांति को जन्म देती है, जो कि राज्य या शासन के लिए खतरा उत्पन्न कर देते हैं। अंतिम जो बिंदु है हमारी चर्चा का वो है बाहरी आक्रमण का भय खड़ा करना। तो ये बड़ा महत्वपूर्ण है। देखिए, उपयुक्त के अतिरिक्त अरस्तु एक बड़ा उपाय यह बतलाता है कि शासक वर्ग के द्वारा नागरिकों के सामने सदैव ही बाहरी आक्रमण का भय खड़ा किया जाना चाहिए और इस भय के आधार पर नागरिकों को आंतरिक विरोधों को शांत कर उनमें एकता तथा देशभक्ति की भावना का संचार किया जा सकता है और यह स्थिति राजनीतिक स्थायित्व के लिए हितकारी हो सकती है। तो जी हाँ, ये जो बिंदु है अरस्तु का, आज के समय में भी हमें व्यापक रूप से हम इसको अवलोकन इसका कर सकते हैं। जैसे हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान है, तो पाकिस्तान में हम अक्सर देखते हैं कि भारत विरोध या भारत आक्रमण या भारत के खतरे का हवा बनाकर वहाँ का जो राजनीतिक वर्ग है वो हमेशा से सामान्य जन की सहमति और उनका समर्थन हासिल करने की कोशिश करता है। तो जहाँ पा, पाकिस्तान का पूरा अस्तित्व भारत के विरोध और भारत के खतरे के ऊपर खड़ा हुआ है, तो यहाँ पर हमें अरस्तु का ये जो उपाय है ये काफ़ी प्रासंगिक नज़र आता है। तो वहाँ के जितने भी सत्ताधीश हुए हैं, चाहे वो लोकतांत्रिक तरीके से चुने गए हों अथवा जिन्होंने सैनिक क्रांति के माध्यम से सत्ता हथियाई हो, उन सभी लोगों ने जो है भारत विरोधी हवा या भारत आक्रमण का भय दिखाकर अपने नागरिकों को भयग्रस्त रखते हुए अपनी सत्ता के स्थायित्व को बनाए रखने की कोशिश हमेशा से की है। तो ये हम बड़े आसानी से यहाँ पर समझ सकते हैं और ये बहुत ही प्रासंगिक उपाय हमें अरस्तु का यहाँ पर दिखाई देता है। अब दूसरे तरीके के विशेष उपायों के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। ये तो थे सामान्य उपाय जो कि प्रत्येक शासन व्यवस्था में सामान्य रूप से लागू हो सकते हैं और उनको सामान्य रूप से क्रांति के प्रतिकारात्मक उपाय के रूप में वहाँ पर अपनाया जा सकता है। लेकिन शासन व्यवस्था के अनुसार भी कुछ विशेष उपाय हो सकते हैं कि किस तरह की शासन व्यवस्था है, उसके अनुरूप भी कुछ विशेष प्रतिकारात्मक उपाय भी सुझाए जा सकते हैं। तो आइए चलिए उसकी ओर चलते हैं कि अरस्तु ने विशेष उपाय के अंतर्गत कौन-कौन से उपाय सुझाए हैं। तो अरस्तु के अनुसार मिश्रित संविधानों में राजनीतिक परिवर्तन की दिशा में काम करने वाली सभी स्थितियों पर सावधानीपूर्वक दृष्टि रखनी चाहिए। कुलीन तंत्र और वर्ग तंत्र में निम्न वर्गों के साथ अच्छा व्यवहार किया जाना चाहिए और विशेष वर्गों में प्रजातांत्रिक समानता के सिद्धांत का पालन भी किया जाना चाहिए। वर्ग तंत्र में सामान्य प्रशासनिक कार्य निर्धन वर्ग के व्यक्तियों को सौंपे जाने चाहिए, जिससे कि वर्गीय असंतोष की भावना उत्पन्न ना हो। प्रजातंत्र में धनिकों को उनकी संपत्ति की रक्षा का आश्वासन प्राप्त होना चाहिए और इस बात का ध्यान रखा जाना चाहिए कि जनता लोकप्रिय वक्ताओं या जननायकों के बहकावे में आकर क्रांति न कर बैठे। अरस्तु आताताई शासक को भी अपनी सत्ता सुरक्षित रखने का उपाय बताता है। वो कहता है कि आताताई शासक के द्वारा जासूस और विशेषतः स्त्री जासूस रखे जाने चाहिए, स्वयं निरंतर आक्रामक नीति बनाए रखनी चाहिए और अपने राज्य की जनता को आक्रमण के भय से ग्रस्त रखना चाहिए, जो कि हमने पहले इसका उदाहरण पाकिस्तान के संदर्भ में समझने की कोशिश की कि पाकिस्तान के जितने भी सैनिक शासक हुए हैं जिन्होंने सेना के पद के कारण राजनीतिक सत्ता को हथियाते हुए सत्ता पे जो काबिज हुए थे, उन्होंने निरंतर भारत का भय बनाए रखा है। तो यहाँ पर वही हम चीज़ हमें देखने को मिलती है। अब इसके द्वारा नागरिकों के बौद्धिक जीवन को नष्ट कर दिया जाना चाहिए, यानी कि कहीं ना कहीं आताताई शासन को सुरक्षित रखने के लिए और उसमें क्रांति की संभावनाओं का विनाश करने के दृष्टिकोण से नागरिकों की जो स्वतंत्र चेतना है, जो स्वतंत्र चिंतन शक्ति है, कहीं ना कहीं उसको नियंत्रित करने की आवश्यकता पर यहाँ पर अरस्तु हमें बल देता हुआ दिखाई देता है। अपराधियों को दंड तथा व्यक्तियों को सम्मान और पुरस्कार भी दिया जाना चाहिए। नागरिकों के भौतिक कल्याण के प्रयत्न किए जाने चाहिए। धार्मिक कार्यों के प्रति उत्साह दिखाया जाना चाहिए और अपनी वासनाओं को नियंत्रण में रखना चाहिए। कुछ आलोचकों का ये कहना है कि अरस्तु ने निम्न कोटि की शासन व्यवस्थाओं, निरंकुश शासन को भी स्थायी बनाने के जो सुझाव दिए हैं और जिन साधनों का प्रयोग करने को वो कहा है वो पूर्ण रूप से अनैतिक हैं। इसमें संदेह नहीं कि अरस्तु सदाचार निष्ठ जीवन की ही प्रतिष्ठा करना चाहता है और यदि उसमें निकृष्ट शासन पद्धतियों के स्थायित्व के उपाय बताए हैं तो केवल वैज्ञानिक होने के नाते, एक एकेडमिशियन होने के नाते, अनैतिक होने के नाते नहीं। इस दृष्टि से अरस्तु राजनीति के प्रसिद्ध भारतीय विद्वान कौटिल्य के समीप आ जाता है। वस्तुतः अरस्तु का क्रांतियों का जो विवेचन है इतना सुंदर, प्रमाणिक और विशद है कि इसके संबंध में हमें मैक्सी के शब्द याद आ जाते हैं। मैक्सी ने कहा था कि राजनीति विज्ञान क्रांति रूपी विष का प्रतिकार करने के लिए इससे अधिक विश्वसनीय उपायों का निर्देश नहीं कर सकता। तो यहाँ पर ये जो व्याख्यान था जो मुख्य रूप से संबंधित था अरस्तु के क्रांति के प्रतिकार के उपायों से, यहाँ पर समाप्त होता है। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो व्याख्यान पसंद आया होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए, साथ ही अपने अन्य विद्यार्थियों तक भी जो आपके मित्र हैं उन तक पहुंचाइए। वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। अगले वीडियो व्याख्यान में हम प्रारंभ करेंगे एक नई यूनिट, एक नया चैप्टर और एक नए विचारक के साथ में। आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं अगले वीडियो व्याख्यान में।